मैं वैभव और आप लोग देख रहे हैं CAREER MITRA के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, आज के इस वाले वीडियो में हम लोग जो घटनासार की बुक को कवर अप कर रहे हैं उसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को यहाँ पर कवर अप करेंगे। ये वो current affairs हैं जो आपको आने वाले एग्जाम समीक्षा अधिकारी में बहुत ज़्यादा बेनिफिट देने वाले हैं, मतलब यहाँ से आपको क्वेश्चन बहुत सारे मिलने वाले हैं। सो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, कोई भी सजेशन फीडबैक हो तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इसके अलावा बस एक चीज़ कहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि ना सिर्फ यहाँ पर आपको घटनासार का ये जो current affairs है ये देखने को मिलेगा, बल्कि घटना चक्र, इंडियन हिस्ट्री, उसके जो एमसीक्यू दिए हुए हैं उनको एकदम समराइज करके वो उसकी समरी फॉर्म में वो भी आपको चैनल पर देखने को मिल रहा है। अभी तक एक चैप्टर उसका ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, आज दूसरा वीडियो उसका आएगा, उसको भी देखिए। मतलब जो पूरा 8-10 पन्ने के अंदर दिया हुआ है घटना चक्र में, उसको समराइज करके 1 से 1.5 पन्ने के अंदर समटा दिया जाएगा, ताकि जब एग्जामिनेशन हो आपका तो आप जल्दी जल्दी सारी चीज़ों को रिवाइज कर पाएँ। सो आइए चलिए अब शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को। पहला जो यहाँ पर current affair है, इसमें बात हो रही है कि हाल ही में किस भारतीय संस्थान के वैज्ञानिकों द्वारा अत्याधुनिक क्वांटम समर्पित हरित हाइड्रोजन उपचयन तकनीक इसका विकास किया गया है। तो ये है आपका बीएचयू, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय। यहाँ पर जो है ये जो वैज्ञानिक हैं यहाँ के, इन्होंने क्वांटम समर्थित हरित हाइड्रोजन उत्पादन तकनीक, ठीक है, इसका विकास किया है। ये उपचयन है, ठीक है, उपचयन तकनीक है ये। चलो इसके बाद आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर। इसमें यहाँ पर बात हो रही है कि वह राज्य सरकार जिसने अक्टूबर 2023 में पानी की अधिक खपत वाले धान की प्रजाति पूसा 44 इसकी खेती पर प्रतिबंध लगा दिया, तो ये है आपका पंजाब। अच्छा देखो, एक चीज़ मैं यहाँ पर आपको बताऊं कि ये जो आप क्वेश्चंस यहाँ पर देख रहे हो या फिर आप जो पॉइंट्स देख रहे हो, इनका भी एक समराइज वीडियो मैं बहुत जल्द लेके आऊँगा, उसको ज़रूर देखिएगा। जैसे यहाँ पर ये पूरी बात हो रही है, अब ये मतलब 3 लाइनें आपको पढ़नी पड़ रही हैं, ठीक है, तब जाकर आपको आंसर मिल रहा है। एग्जैक्टली हम इसमें क्या कर सकते हैं, हम इसमें इसको माइक्रो नोट्स की फॉर्म में अगर चेंज करना चाहें तब हम सिंपली क्या कर सकते हैं, पंजाब लिख सकते हैं, पंजाब के आगे ऐसे डैश लगाएं, यहाँ पर पूसा 44 बैन और यहाँ पर हम लिख सकते हैं धान, ठीक है। सो इस तरीके से आपको समझ में आ जाएगा कि पंजाब वो राज्य है जिसने पूसा 44 इस पर बैन लगाया, जो कि धान की एक प्रजाति है। तो आप देखो ये 3 लाइनें 4 लाइनें मतलब इन टोटल अगर कहें सो समेट गई मात्र कुछ एक पॉइंट के अंदर। तो इसी तरीके से आगे जो हमारा एक वीडियो आएगा जिसमें ये सारे पॉइंट्स एकदम समराइज्ड वे में आपको देखने को मिलेंगे, आपको कहीं कोई समस्या नहीं होगी। एग्जामिनेशन के टाइम पर पूरे घटनासार को मात्र 2 घंटे के अंदर आप रिवाइज कर पाओ, ना सिर्फ रिवाइज कर पाओ बल्कि सारी चीज़ें रिकॉल कर पाओ फटाफट, ये मेरी कोशिश रहेगी। इसीलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इन वाले वीडियोस को मिस मत करना, ये बेहतरीन वीडियोस रहने वाले हैं।
आगे बात करें कि किस राज्य ने अक्टूबर 2023 में राज्य पशु की सुरक्षा के लिए नीलगिरी तहर संरक्षण परियोजना शुरू की है। अब देखो इसके अंदर संरक्षण आ रहा है, संरक्षण का मतलब ही ये हो गया कि संरक्षण करना है, सुरक्षा करना है। तो यहाँ पर जो ये लिखा हुआ है कि पशुओं की सुरक्षा, अब नीलगिरी ताहर क्या है, ये अब पशु तो ही है, ठीक है, तो इसके लिए ये सारी चीज़ें यहाँ पर हटाई जा सकती हैं। सीधे हम लिख सकते हैं तमिलनाडु, उसके आगे डैश लगाकर नीलगिरी ताहर संरक्षण परियोजना, सिंपल सा, ठीक है, इस तरीके से इसको शॉर्ट कर सकते हैं। बहरहाल आपको इतना सब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ये सब मैं अपने एंड पे आप लोगों के लिए करूंगा, बट आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, तभी आप देख पाएंगे इन वीडियोस को। अगला है कि उस राज्य का नाम बताना है जिसने मिशन महिला सारथी इसका उद्घाटन किया, तो वो है उत्तर प्रदेश। अच्छा, कमेंट सेक्शन में बताना कि ये जो मिशन महिला सारथी है उसका उद्घाटन किसने किया और कौन से जिले में किया उत्तर प्रदेश के, ठीक है। जो हमारा यूपी का current affairs मैंने अपलोड किया हुआ है, जिसमें अभी तक इन ऑल 75 क्वेश्चंस अपलोड किए जा चुके हैं, तीन उसके सेशन आए हैं, अभी उसमें तकरीबन 17 सेशन और आएंगे, हर एक सेशन में 25 क्वेश्चंस कवर अप करेंगे। टोटल हमारी कोशिश ये है कि हम जो है उसके अंदर 500 प्लस क्वेश्चंस लेके आएँ यूपी स्पेसिफिक, उसको ज़रूर देखिएगा, बड़ा मज़ा आएगा आपको देखने में, ठीक है। तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश ने मिशन महिला सारथी इसको शुरू किया है। इसके बाद आगे बात करें कि किस देश की अदालत ने आठ पूर्व भारतीय नौसेना कर्मियों को मौत की सजा सुनाई थी। मुझे लगता है आप सबको बहुत अच्छे से पता होगा ये क्या है, कतर। कतर ने ये सजा सुनाई थी। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो भारतीय सेना की पहली वर्टिकल विंड टनल, इसका जो निर्माण किया गया वो कहां पर किया गया, बकलोह हिमाचल प्रदेश में। आगे बढ़ते हैं, अगला है आपका विश्व कपास दिवस। अब ये कब मनाया जाता है, सपोज आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो आपको याद रखना है कि सात अक्टूबर को मनाया जाता है विश्व कपास दिवस। और इस पर जो है केंद्रीय जो कपड़ा मंत्रालय है इसने कपास का एक ब्रांड लॉन्च करा, वो क्या है आपका कस्तूरी कॉटन भारत, ठीक है। ये कपास का एक ब्रांड है, इसके नाम से ही पता चल रहा है, ठीक है, तो इसको याद रखना है। इसके बाद आगे बढ़ें, अगला जो पॉइंट है इसमें बात हो रही है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कहां पर समक्का और सरक्का केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय इसकी स्थापना को मंजूरी दी, तो ये तेलंगाना के मुलुगु में इसकी स्थापना की मंजूरी दी गई है, ठीक है। सो तेलंगाना के मुलुगु में ये स्थापित किया जाएगा समक्का और सरक्का केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको जरूर याद रखिएगा एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि जब भी आप देखते हो कोई महिला से रिलेटेड पॉइंट हो, बच्चों से रिलेटेड हो, जनजातियों से रिलेटेड हो, या दुनिया में पहली बार हुआ हो, या हिंदुस्तान के किसी राज्य में पहली बार हुआ हो, तो वो सारे पॉइंट्स वाकई बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगला है कि संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन द्वारा सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव 2023 सूची में कच्छ गुजरात के किस गांव को सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव के रूप में चुना गया, तो ये है आपका धोरडो। धोरडो जो है एक गांव है, कहां पर, कच्छ गुजरात में। इसको संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन ने सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव 2023 की सूची में शामिल किया है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट जो यहाँ पर आप पॉइंट देख रहे हो, इसमें बात हो रही है कि संयुक्त अरब अमीरात, इसने दुबई में जो आयोजित हुआ था आपका कॉप 28 जलवायु परिवर्तन सम्मेलन, इसमें हिस्सा लेते हुए नरेंद्र मोदी ने 1 दिसंबर 2023 को किस पहल के शुरुआत की घोषणा की, तो वो था आपका ग्रीन क्रेडिट पहल। इसको किसने इसके शुरू कर, करने की बात करी है, तो ये है आपके नरेंद्र मोदी। कहाँ पर करी? जलवायु परिवर्तन सम्मेलन सी ओ पी ट्वेंटी एट, ठीक है। और ये कहाँ पर आयोजित करा गया? दुबई, संयुक्त राज्य, सॉरी संयुक्त अरब अमीरात में। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। अगला जो पॉइंट है कि इस पहल, मतलब इसी के बारे में बात हो रही है, ग्रीन क्रेडिट पहल, तो इस पहल के तहत जो है बंजर भूमि में वृक्षारोपण कर हवा में उपस्थित कार्बन को सोखा जा सकता है, ये पहल है ये। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करें कि नरेंद्र मोदी ने 30 नवंबर 2023 को कहां पर देश के दस हजारवें जन औषधि केंद्र का उद्घाटन किया, तो ये करा कहां पर? देवघर छत्तीसगढ़ में। देवघर छत्तीसगढ़ में दस हजारवें जन औषधि केंद्र, इसका उद्घाटन किसने करा? नरेंद्र मोदी ने। आप कहीं भी देखो कोई भी उद्घाटन हो रहा होगा ये पहुंच ही जाएंगे, यही कर रहे हैं सारी चीज़ें, ठीक है। इसके बाद नवंबर 2023 में देश की पहली एयरपोर्ट महिला फायर पायलट जो फाइटर हैं ये कौन बनी है? इनका नाम है दिशा नायक। ये नाम ज़रूर आप याद रखिएगा, दिशा नायक का। इससे पहले जो पहला वाला वीडियो आया था उसमें उमा शेखर की हमने बात करी थी, हमने बात करी थी फातिमा वसीम की जो कैप्टन है। आप ज़रा ये इन दोनों के बारे में बताइएगा, अगर आपने नहीं देखा तो प्रीवियस वीडियोस देख के बताइएगा, अदरवाइज अगर आपको पता है तो बताइएगा कि उमा शेखर क्यों लाइमलाइट में रही और फातिमा वसीम क्यों रही। तीसरा ये नाम है दिशा नायक का। अगले पॉइंट की बात करते हैं, ये बात हो रही है यहाँ पर अजय सोनकर की। ये पद्मश्री प्राप्त व्यक्ति हैं और इनको जो है इन्होंने एक शोध किया और इनका शोध जो है एक मैगजीन इन्फोफिस, जस्ट अ सेकेंड देखो, इन्फोसिस, इन्फोफिस, ठीक है, इंटरनेशनल जर्नल, इसमें प्रकाशित हुआ था नवंबर दिसंबर में। और इसमें इनके शोध में ये बात कही गई कि भारतीय समुद्र में पहली बार प्लास्टिक की चट्टान ये कहाँ पर मिली है, तो ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह में मिली है। तो यहाँ पर दो तीन चीज़ें इनके बारे में याद रखनी है। पहली बात ये अजय कुमार जो है ये कहाँ के हैं? प्रयागराज के हैं। इन्होंने एक शोध किया और इस शोध के अनुसार जो प्लास्टिक की चट्टान मिली हिंदुस्तान में वो कहाँ पर मिली है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। और ये शोध इनका किसमें प्रकाशित हुआ? इन्फोफिश इंटरनेशनल जर्नल में, ठीक है। चलो, और इनको पद्मश्री भी मिला है। इसके बाद अगला जो पॉइंट आप यहाँ पर देख रहे हो इसमें बात हो रही है कि भारत में अमरीकी राजदूत एरिक गरमेंटी, इन्होंने 29 नवंबर 2023 को कहां पर the hump द्वितीय विश्व युद्ध संग्रहालय का उद्घाटन किया। तो सबसे पहली चीज़ यही हो जाती है कि the hump द्वितीय विश्व युद्ध संग्रहालय, इसका उद्घाटन किसने करा, तो वो है भारत में अमेरिका के राजदूत एरिक गॉर्मेंटी, ठीक है।
कहाँ पर करा? पूर्वी सियांग जिले के पासी घाट में, जो कि अरुणाचल प्रदेश में है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। नरेंद्र मोदी का नाम फिर से आ चुका है इसमें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दुबई में आयोजित सी ओ पी ट्वेंटी एट में बैठक में जब हिस्सा लिया तो कब तक भारत में जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कराने का प्रस्ताव रखा? तो 2028 में, ठीक है, मतलब 2028 तक जो है भारत में सी ओ पी 33 का जो पूरा आयोजन होना है उसके लिए उन्होंने बात कही। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पर कि जल शक्ति मंत्रालय ने कहाँ जल इतिहास उत्सव मनाया? तो जल इतिहास उत्सव कहाँ मनाया गया? नई दिल्ली में आयोजित किया गया इसको। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। अगला जो पॉइंट यहाँ पर देख रहे हो आप, इसमें बात हो रही है कि भारत का पहला on demand blood logistic platform ये किस नाम से लॉन्च किया गया? तो ये है आपका ब्लड प्लस, ठीक है, ब्लड प्लस नाम से भारत का पहला on demand blood logistic platform इसको लॉन्च किया गया। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। अगला जो हमारा पॉइंट है इसमें बात हो रही है दूसरी voice for global south summit, इसका वर्चुअल माध्यम से आयोजन किस देश की अध्यक्षता में किया गया? तो वो है आपका हिंदुस्तान। हिंदुस्तान की अध्यक्षता में दूसरी voice of global south summit इसका आयोजन। तो ये जो समिट रही, इस समिट की थीम क्या थी? Together for everyone's growth with everyone's trust, ये इस पूरी जो समिट हुई थी इसकी थीम रही थी, ठीक है। सो हिंदुस्तान की अध्यक्षता में इस समिट को आयोजित करा गया। दूसरी voice of global south summit काफ़ी इंपॉर्टेंट है, that is why I am emphasising on it, ठीक है। सो ये पूरा वर्चुअल हुआ था। दूसरी बात, इस समिट में जो इसकी थीम रखी गई थी वो together for everyone's growth with everyone's trust ये रखी गई थी। इसके बाद नारियल विकास बोर्ड, इसने जो है कहाँ पर हेलो नारियल friends of coconut trees फोक्ट call centre इसको खोला है। तो ये कोची केरला में खोला है इस कॉल सेंटर को। नाम क्या है? Hello Nariyals friends of coconut trees FOCT, ठीक है। किसके द्वारा खोला गया? नारियल विकास बोर्ड के द्वारा। अच्छा, नारियल विकास बोर्ड का गठन कब हुआ था? कमेंट सेक्शन में ये बताना, बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस कॉल सेंटर की बात करें तो इसका उद्देश्य क्या है कि किसानों को नारियल की कटाई और पौध प्रबंधन कार्यों में मदद करना। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। यहाँ पर बात हो रही है नवंबर 2023 में नई दिल्ली में आयोजित Indo Pacific regional dialogue IRRD, इसकी थीम क्या थी? इसकी थीम थी maritime connectivity through shipping and trade. तो maritime connectivity through shipping and trade ये थीम थी किसकी? इंडो पैसिफिक रीजनल डायलॉग, ठीक है। अब ये कहाँ पर आयोजित हुआ? ये हुआ आपका नई दिल्ली में। तो नई दिल्ली में आयोजित इंडो पैसिफिक रीजनल डायलॉग की थीम क्या थी? Maritime connectivity through shipping and trade. Next बात करें नरेंद्र मोदी एक बार फिर इस पॉइंट में रहे, इन्होंने विकसित भारत संकल्प यात्रा कौन से राज्य से शुरू करी? तो उड़ीसा से शुरू करी विकसित भारत संकल्प यात्रा।
इसके बाद आगे बात करें, अगला है सिलक्यारा सुरंग। ये किस राज्य में स्थित है? तो ये है आपकी उत्तराखंड में, सिलक्यारा सुरंग। इसके बाद अगले पॉइंट की बात करें, यहाँ पर बात हो रही है रिलायंस इंडस्ट्रीज ने कहाँ पर 2025 तक दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट इसको लगाने की घोषणा की है। तो ये कहाँ पर लगाया जाएगा? गुजरात में लगाया जाएगा। दुनिया का सबसे बड़ा होगा कार्बन फाइबर प्लांट। इसके बाद वह देश जिसने नवंबर 2023 में भारत में अपने राजनयिक मिशन को स्थायी रूप से बंद करने की घोषणा की, तो वो है आपका अफगानिस्तान। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, ये बात हो रही है यहाँ पर किसकी? घोल मछली की। अब ये घोल मछली के बारे में क्या है? गुजरात की ये मछली है और इस मछली को राज्य के राजकीय मछली का दर्जा जो है वो दिया गया है। नाम क्या है? घोल मछली। ठीक है, तो ये स्टेट फिश हो गई है किसकी? गुजरात की। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज जिनका नवंबर 2023 में निधन हो गया, इनका नाम क्या था? फातिमा बीबी। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें दिसंबर 2023 में भारत की कितनी विरासत परियोजनाओं को यूनेस्को एशिया प्रशांत पुरस्कार 2023 से सम्मानित करा गया। तो छह ऐसी परियोजनाएं हैं जिनको सम्मानित किया गया प्रशांत एशिया या फिर एशिया प्रशांत पुरस्कार 2023 से। इसके बाद अगला यहाँ पर पॉइंट है कि वो राज्य जिसने काजू के लिए भौगोलिक संकेतक प्राप्त हुआ है, तो ये है आपका क्या? गोवा। गोवा का जो काजू है उसको यहाँ पर जीआई टैग प्रदान किया गया। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं किसकी? नेस्ट की। अब ये इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल ने घरेलू आवास क्षेत्र में टिकाऊ और पर्यावरण अनुकूल निर्माण को बढ़ावा देने के लिए जिस नाम से रेटिंग और प्रमाणन पहल को शुरू किया है वो क्या है आपकी नेस्ट, एन ई एस टी। ठीक है, कमेंट सेक्शन में इसका फुल फॉर्म बताइएगा, नेस्ट का फुल फॉर्म क्या है। इसके बाद धूमकेतु पी ट्वेल्व पोम्स ब्रूक्स, इसकी बात करने वाले हैं पोन्स ब्रूक्स की। अब ये हाल ही में भारतीय खगोल भौतिकी संस्थान के जो खगोलविद हैं इन्होंने हानले लद्दाख यहाँ पर स्थित जो वेधशाला है उससे हिमालय चंद्र टेलीस्कोप एच सी टी से किस रहस्यमय धूमकेतु की तस्वीर लेने की सफलता प्राप्त की है, तो वो है आपका धूमकेतु पी ट्वेल्व पोन्स ब्रूक्स। ठीक है, ये एक धूमकेतु है जिसकी तस्वीर ली गई किसके द्वारा? भारतीय खगोल भौतिकी संस्थान के जो खगोलविद हैं उनके द्वारा। कहाँ पर इन्होंने अपना पूरा ये टेलीस्कोप स्टेबल कराया था या जहाँ से इन्होंने पूरा इसको देखा, तो वो आपका हेनले लद्दाख है। टेलीस्कोप कौन सा इस्तेमाल करा, तो हिमालय चंद्र टेलीस्कोप, इसका यहाँ पर इस्तेमाल किया गया। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर है कि लंदन स्थित लग्जरी ट्रैवल पत्रिका कोडे नास्ट, इसने भारत के किस शहर को वर्ष 2024 में एशिया में घूमने के लिए सबसे अच्छी जगहों में से एक के रूप में सूचीबद्ध किया है? तो ये है आपका कोची, केरला का। आगे बढ़ते हैं। अगला जो पॉइंट है, इसमें यहाँ पर बात हो रही है कि हरियाणा के फरीदाबाद में 17 से 20 जनवरी 2024 तक आयोजित किए जाने वाले नौवें भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का केंद्रीय विषय क्या है? सबसे पहली चीज़, ये जो भारत भारत में जो अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव है, इसका आयोजन किया जाएगा तो ये कहाँ पर किया जाएगा? फरीदाबाद में, जो कि कहाँ पर है? हरियाणा में, ठीक है। और इसकी थीम क्या है कि अमृतकाल में विज्ञान और प्रौद्योगिकी सार्वजनिक लोक संपर्क। अमृतकाल में विज्ञान और प्रौद्योगिकी सार्वजनिक लोक संपर्क, ठीक है। 17 से 20 जनवरी 2024 तक इसको आयोजित किया जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट जो यहाँ पर है, इसमें बात हो रही है नवंबर 2023 में किस राज्य से Gyanodaya express college on wheels इसकी शुरुआत की गई, तो ये है आपका जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर से स्टार्ट किया गया है Gyanodaya express college on wheels को। आगे बढ़ते हैं। ये इसके अंदर ही दूसरा एक पॉइंट दिया हुआ है कि ये जो रेलगाड़ी है ये विभिन्न राज्यों से गुजरते हुए विद्यार्थियों के लिए शैक्षिक तीर्थ यात्रा के रूप में कार्य। अगले पॉइंट की बात करें तो यहाँ पर बात हो रही है कि भारत ने नवंबर 2023 में किस देश के साथ इनोवेशन इकोसिस्टम को बढ़ावा देने के लिए इनोवेशन हैंडशेक पहल को लॉन्च किया। तो ये जो इनोवेशन हैंडशेक है ये अमेरिका के साथ इस पहल को लॉन्च किया गया है। वहीं दूसरा है कि कौन सा राज्य है जिसने शैक्षणिक संस्थानों और सरकारी नौकरियों में समग्र आरक्षण को बढ़ाकर 75% कर दिया, तो वो कौन सा है आपका? बिहार। इसके बाद अगला जो पॉइंट है, जीआई टैग प्राप्त करने वाली वेरीनाग चाय, ये कौन से राज्य की है? तो ये है आपकी उत्तराखंड की वेरीनाग चाय। इसके बाद आगे बढ़ें, बात करें कि असम के कौन से दो रेलवे स्टेशन हैं जिन्होंने नवंबर 2023 में ईट राइट स्टेशन प्रमाण पत्र प्राप्त किया, तो ये है आपका रंगिया और मारियानी रेलवे स्टेशन। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, यहाँ पर बात हो रही है कि गुजरात और पश्चिमी रेलवे क्षेत्र का पहला रेल कोच रेस्तरां नवंबर 2023 में किस नाम से राजकोट में लॉन्च किया गया, तो ये है आपका ट्रैक साइड तड़का, ठीक है। सो ट्रैक साइड तड़का जो है ये एक आपका रेस्तरां है, पहला रेल कोच रेस्तरां है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहला आ, मतलब पहली बार ऐसा हुआ है, ठीक है। कहाँ पर? गुजरात और पश्चिमी रेलवे क्षेत्र का ये पहला है, तो इसलिए इसको जो है आप याद रखें। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं, यहाँ पर बात हो रही है कि किस हिमालयी राज्य में एलिसियस हिमालय नामक पौधे की नई प्रजाति खोजी गई, तो वो खोजी गई कहाँ पर? अरुणाचल प्रदेश में। इसके बाद आगे बात करते हैं, अगला यहाँ पर है कि भारत और अमेरिका के बीच टू प्लस टू वार्ता ये कहाँ पर आयोजित की गई? तो नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया। इसके बाद राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस ये 10 नवंबर 2023 को मनाया गया। उसकी थीम क्या थी? आयुर्वेद फॉर वन हेल्थ, ठीक है, आयुर्वेद फॉर वन हेल्थ ये राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस के अवसर पर इसको मतलब इस थीम के साथ मनाया गया 10 नवंबर को। इसके बाद नवंबर 2023 में किस राज्य के उच्च न्यायालय ने महादेव वन्यजीव अभ्यारण्य इसमें टाइगर रिजर्व के गठन का आदेश दिया है? तो वो क्या है आपका? गोवा। गोवा में महादेव वन्यजीव अभ्यारण्य इसका जो है गठन किया जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ें, नेक्स्ट जो यहाँ पर है कि आज़ादी का जो अमृत महोत्सव है और मेरी माटी मेरा देश ये जो अभियान है इसमें कौन सा राज्य जो है वो शीर्ष स्थान पर रहा? तो ये रहा आपका गुजरात, मेरी माटी मेरा देश अभियान, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं। यहाँ पर बात हो रही है नवंबर 2023 में भारतीय तटरक्षक बल के किस जहाज को सेवामुक्त कर दिया गया? तो ये कौन सा था आपका? संग्राम, इसको सेवामुक्त किया गया और ये भारतीय तटरक्षक बल का एक जहाज था। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। यहाँ पर बात हो रही है कि जनवरी सॉरी सितंबर 2023 में जारी दुनिया के 132 देशों पर आधारित वैश्विक नवाचार सूचकांक में हिंदुस्तान की रैंकिंग कितनी रही? 40वीं रैंकिंग रही इंडिया की वैश्विक नवाचार सूचकांक में। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट पर यहाँ पर बात हो रही है कि International Institute for Management Development IMD द्वारा सितंबर 2023 में जारी की गई वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग 2023, भारत की रैंकिंग कितनी? 56। टोटल कितनी इसमें अर्थव्यवस्थाओं को शामिल करा गया? चौंसठ। इसके बाद अगला यहाँ पर है कि सितंबर 2023 में भारत के पहले कोर्टोग्राफी संग्रहालय जॉर्ज एवरेस्ट, इसका उद्घाटन कहाँ पर हुआ? मसूरी, उत्तराखंड में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ज़रूर इसको याद रखें, ठीक है। भारत का पहला कोर्टोग्राफी संग्रहालय जॉर्ज एवरेस्ट के नाम से है। कहाँ पर इसका उद्घाटन हुआ? तो मसूरी, उत्तराखंड में इसका उद्घाटन किया गया। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं कि भारत की सबसे बड़ी शीत तेल उत्पादन सेवा ये किस राज्य में खोली गई? तो ये खोली गई आपकी गुजरात में, शीत तेल उत्पादन सेवा। इसके बाद अगला यहाँ पर है, स्कूली शिक्षा के बदलते परिदृश्य को देखते हुए तेजी से बदलाव लाने के उद्देश्य से विश्व बैंक और भारत सरकार द्वारा किस राज्य में 22 सितंबर 2023 को चौक परियोजना को शुरू किया गया, उसकी मंजूरी दी गई। तो ये छत्तीसगढ़ में स्टार्ट करी गई चाक परियोजना। पर्पस क्या है कि जो स्कूली शिक्षा है उसका परिदृश्य बदलता जाए और वहाँ पर तेज़ी से बदलाव लाया जाए, और इसमें इंडिया की सरकार मतलब भारत सरकार और विश्व बैंक इसने सहयोग किया है, मतलब विश्व बैंक के सहयोग से छत्तीसगढ़ में इस चौक परियोजना को स्टार्ट किया गया।
इस परियोजना के माध्यम से अगले पाँच वर्षों मतलब जुलाई 2023 से लेकर सितंबर 2028 तक विश्व बैंक द्वारा कुल 300 मिलियन डॉलर की सहायता प्रदान की जाएगी। सो, इसी के साथ दोस्तों आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। इन सारे पॉइंट्स को अगर आप और ज़्यादा समराइज्ड वे में देखना चाहते हैं चैनल पर बने रहिए। प्रोबेबली कल से आपको इतना शॉर्ट मिलेगा, मतलब माइक्रो नोट्स जो मैं आप लोगों से बोलता हूँ अपने माइक्रो नोट्स बनाइए ताकि एग्जामिनेशन के टाइम पर आप रिवाइज कर पाओ चीज़ों को, तो वो माइक्रो नोट्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, तो ज़रूर देखिएगा, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then thank you so much, have a nice day, bye bye.